करेंगे जिसमें उफेंस होते हैं जैसे कि गबर मुवी का एक सीन था उसमें यह क्या करता है कि जो खेतों में आपका वाटर पानी जाना होता है वह लगवार्मर्स को न देके यह किसी मंतरी और वहां के जो शुगर मील लूती है उनको देता है तो यहां पर इसको वह करता है और इसको सजा देता है वह अलगबात है यहां पर इस आये करोड़ जो लिये थे वो ये gratification था ठीक है वो ये जो खेतों का पानी होता है वो खिसानों को ना देकर दूसरे उनको दे देता है तो इसने यहाँ पर अपना काम नहीं करा ठीक है इसका काम था जो इसका काम था उसने अपनी प्रकॉफार्मेंस नहीं करी ऐसे पब्लिक सर्वेंट के काम बनता था इसक्ष नहीं करा इसी से डिलेटेड आपका बात करता है स्ट्चिन सवेंग यहाँ पर सबसे पहली बात तो जो अक्यूज़ोगा वह एक पब्लिक सर्वेंट ही होगा अगर पब्लिक सर्वेंट वो चीज लेता है वो जैसे कोई investigation officer होता है किसी case का वो क्या करता है एक party से पैसे ले लेता है और कहता है कि आप मुझे पैसे देदो बदले मैं उसके उपर ही charges लगा दूँगा तो यहाँ पर उसने क्या करा कि अपना काम नहीं करा और उसने एक का फाइदा दूसरे का नुकस दूसरे का नुकसान ठीक है और तो फॉर्बियर यानि की फॉर्बियर का मतलब रोकना और कॉस्ट फॉर्बियर्स टू परफॉर्म सच ड्यूटी इदर वा हिमसेल्फ और अनधर पब्लिक सेर्मेंट या तो वो खुद अपनी ड्यूटी खुद नहीं करेगा चीक है या त उनको नहीं करने देरा तो भी आप पर इस उस आदमें पर यह चार्ज लगेगा चीक है तो अब बात करते है बी पार्ट में देखिए और बी में सेम लेंगविज है पस यहां पर दोनों में फरक यह है कि यहां तो वो क्या कर रहा है अंडियो अड्वांटेज में कुछ भ से लीजे तो मनी जब वो मांगता है तो वो यहां पर आ जाएगा और अगर उसके बदले में कुछ और मांगता है तो वो अंडियो अड्वांटेज यहां पर सिरफ रिवार्ड का मतलब होता है पुरुसकार की तोर पर ठीक है बक्षीश कह दें जिसे अब सी पार्ट जो व इसको कर रहा है इसको कम दे कर ले या इसमें ना दूसरी फर्स पर चार्ट आपकर दूसरे पर लगा दे या इस पर गलने या कि यहां पर दिश्ट व अदम आश्ड़ार्ग काम कर रहा है। तो उसका ये काम मत कर तो जैसे कभी हुआ है हमने देखा होगा कि कोई पॉप्लिक सर्वेंट होता है ठीक है वो अपने सब और ने को या अपने से नीचे को या अपने से उपर वालों से कहता है कि यह काम ना करो तो वह यहाँ पर जो यह बंदा कर रहा है एसे expectations कर रहा है किसी से तो उस पर यह चार्ज लगेगा अब यह offense करने के लिए जैसे कोई offense करता है तो उस पर कित्ते साल की सज़ है तीन साल मिनिमम है और मैक्सिमम साथ साल है और यहाँ पर लिखा हुआ end यानि की fine भी लगेगा ही लगेगा अब बात करते हैं आपका इसकी explanation इसकी explanation क्या कहती है कि अगर कोई जैसे यहाँ पर इस explanation को फर्स explanation को बनने पहले इसकी clarification पढ़ते है एक public servant है आज का percent to P यानि कि S जो है वो एक P से कहता है कि 5,000 रुपे दे दे बदले में मैं तेरा राशन कार्ड बनना दुगा तो यहाँ पर ऐस ऐसे public servant ने यह demand करी है यही sufficient है यही पर उसने यह section 7 उस पर लग जाएगा अब वो उसका काम हुआ हूँ या ना हूँ उसने पैसे दिय या नहीं दिये तो यहाँ पर उसने उसके आगे circumstances ऐसे बना दिये ऐसे public servant ने सामने वाले के ओपर ऐसे circumstances बना दिये ऐसी compelling stage बना दी कि जिसके ऐसे उसे पैसा देना ही पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पर यह बात दिखाई है कि अगर उसने सिरफ ऐसे demand करी है तो भी वो चीज इसमें आएगी अब explanation 2 के कहते है for the purpose of this section obtain or accept attempt to obtain shall overall the case for himself from another person public servant by using his public influence या corrupt illegal means यानि कि अपनी वो power का गलत इस्तमाल करता है चीजिक है या किसी third person से कहता है जैसे अपने कई बार देखा होगा कि कोई public servant होता है चीजिक है वो खुद पैसे ना लेके तीसरे person से कहता है कि तू मे पैसे collect करा कर तो यहां पर उस पर भी यह charge लगेगा चीजिक है अगर उसने थर्ड परसंट से भी demand करी है तो वह यह नहीं कह सकता है मैंने थोड़ने demand करी है इसने demand करी है अगर कभी भी यह public जैसे इसे example से समझे जैसे एक पुलिस वाला है इसका एक agent है और इसने पुलिस वाला कल को कहता है मेरे agent ने लिए मैंने पैसे थोड़ना लिए तो यह चीज immaterial है थर्ड परसंट यहां पर immaterial है ठीक है अगर इसने और इनका दुनों का connection आ जाता है तो यह पुलिस वाला यहां जिम्मेदार होगा ठीक है अब बात करते है 7A की 7A में आपके उसी पुलिस के agent की बात करें जैसे पुलिस वाला था यह उसके agent था 7 में तो अगर थर्ड परसंट के थ्रू डिमांड करता है तो पब्लिक सेर्वेंट माना जाएगा तो इस agent को भी तो सदा मिलनी जाहिए इस agent को 7A के अंडर सदा मिलेंगे कैसे यहां पर लिएक्सेप्ट ठीक है दोनों की मिली बगत है जाय मिली बगत हो या ना हो यहां पर यह agent जो है यह corruption के charge के लिए यह भी जम्यदार होगा और इसको कितने साल तक की सदा मिलेगी और आपका extending सा साल तक की भी होगी और यहां पर fine लगेगा तो 7A के जो 7 का C पार्ट जो था और यहां पर जो आपका 7 7A है इन दोनों में फरक बस इतना सा है कि 7C में public servant को सदा मिलेगी अगर वो agent के through काम करवा रहा है और यहां 7A में agent को सदा मिलेगी अब बात करते section 8 की section 8 आपका यहां पर एक pushpa movie आई थी pushpa movie में क्या हुआ था यह जो pushpa था यह पुलिस वाले को pipe देता है चीक है अब यह accept म लेगेगा इस pushpa पे section 8 का charge लेगेगा आप क्या कहता है any person who gives or promises to give undue advantages चीक है undue advantages में आपका money भी आ सकता है कोई holiday package भी आ सकता है या admission करवालो या iPhone भी आ जाएगा महला कोई भी ऐसा आपके फाइदे के लिए काम होगा चीक है तू अनदर person or person with intention to induce public servant to perform improperly or public duty तो यहां पर वो अनदर पुष्पा उससे कह रहा होता है कि तू मेरे जो drugs के का सॉरी जो लकडी का काम है उसको नजर अंदाज कर दे तो अपना काम मत कर तो यहां पर पुष्पा पर कौन सा charge लगेगा 8 का charge लगेगा क्यों क्यों क्योंकि यहां पर जो pushpa है वह आपका इसको पैसे दे रहा ह ठीक है अब इस public servant ने मना कर दिया तो यहाँ पर इस पर pushpa पर कौन सा चार्ड लगेगा एक पर और public servant पर कोई चार्ड ने लगेगा क्योंकि इसने कोई पैसे के डिमांड नहीं करी क्योंकि आपका prevention of PCA Act जो होता है वो आपका रिश्वत लेने वालों को भी उपर लगता है औ ठीक है अब बात करते हैं आपका section 8 के provided यह किन किन पर नहीं लगेगा provided जब भी आता तो इसका मतलब होता बड़ अगर मान लीजे किसी public servant ने किसी क्यों कंपैल कर रहा है ठीक है corruption देने के लिए और बदले में उसकी मजबूरी के वैसे पैसा दे दिया तो उस पर यह अपलाएं नहीं होगा ठीक है जैसे मान लीजे कोई केस का investigation officer होता है ठीक है वो कहता है कि अगर पैसे नहीं लगेगा अगर किसी को कंपैल कर रहा है मजबूर क अगर यह कहता है कि अगर ऐसे कोई compelling person कोई अगर public servant जो है वो demand करता है किसी से चीक है पैसे की तो उसे साथ दिन के अंदर investigation agency के पास जाना पड़ेगा जाना पड़ेगा या आपका यहां पर घूस देने की कोशिश करी है तो उनको सिर्फ क्या होगा फाइन लगेगा जैसे कि आपको एक ग्जांपल्स ने क्योंकि यहां पर हमने यहां पर जहां पर भी एनी परसन वाली लेंगवेज आ रही है तो यहां पर हमेशा एनी परसन से मतलब होगा कि कोई अब यहां पर बात करते हैं आपका इलिस्टेशन की आप परसन पी जिवस अ पॉब्लिक सर्वेंट यह पॉब्लिक सर्वेंट है इसको दस अजार रुपे दिये तो इंशोर इस ग्रांट लाइसंस ऑवर अदर ब्राइस पी जिल्टी ऑफेंस ऑफ सब्सेक्शन एट तो य जैने कि यह, पी जो था यह नर्मल परसन था यह पॉब्लिक सर्वेंट था इसने एक पॉब्लिक सर्वेंट को आट दस अजार वपे देने की कोशिश करी और रिष्वत देई पर public servant ने मना कर दिया, यहाँ पर क्या है, इसने मना कर दिया, तो इस पर कौन सा charge लेगेगा, section 8 का charge लेगेगा, it is immaterial whether a person undue advantages promise to give some person under the perform his public duty, और यहाँ पर इसने ये कि दिये थे, माल लिजे इसने इसको ये कहा था कि अपना काम मत कर, तो भी इस पर ये charge लेगा, माल लिजे अगर किसी ने, अब इसके two में क्या लिखा है, कि अगर एक ने, एक public servant है, उसने एक आदमी को मजबूर करा, उससे 5000 रुपे की demand करी, ठीक है, यहाँ पर माल लिजे एसे demand करी, अब ए जो है वो investigation authority के पास जाता है, ठीक है, और investigation authority के पास जाने के बाद, वो उनसे कह agency की help कर रहे है, तो उस पर यह charge नहीं लगेगा, section 8 का charge नहीं लगेगा, अब जैसे यह movie आयती, खटा मीठा movie, अक्षे कुमार की थी, इसमें क्या होता है, कि जो अक्षे कुमार होता है, ठीक है, वो यह vigilance वालों की मदद करता है, इसको पैसे देने में, ठीक है, तो यहाँ पर जो अक्षे कुमार है, उस पर section 8 का case नहीं लगेगा, गूस देने पर public servant को गूस देने में नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पर यह investigation agency की help कर रहा है, ठीक है, हालाकि इस movie में तो इसका motive कुछ और तक्षे कुमार का, बड़ यहाँ पर उसके उपर, यह charges section 8 के नहीं लगे तो एक बार पढ़ते हैं कि section 7 में हमने क्या पढ़ाता, section 7 में हमने यह पढ़ाता कि आपका public servant, अगर कोई भी bribe लेता है, या किसी को काम करने, दूसरे public servant को काम करने से रोपता है, तो उस पर section 7 लगेगा, ठीक है, फिर हमने पढ़ाता section 7A, 7A में क्याता कोई अगर उसका agent है, ठीक है, public servant का, या कोई agent कहता है कि मैं आपका काम करवा दूँगा, ऐसे agents की बात करता है, ठीक है, तो उन पे यह section लगता है, और 8 पे वो लगता है, 8 उन पे लगता है, जो public servant को घूस देने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो इन sections में यह यह फरकता है, अब बात करते हैं section 9 की, section 9 क्या कहता है, section 9 यह कहता है आपका, कि offense related to bright public servant by a commercial organization, यानि कि public servant को जो उसने घूस दी, वो कौन था, commercial organization थी, ठीक है, जैसे मान लिजे कोई company है, ठीक है, mcdonald's हो गई, या अपना कोई construction company है, वो अपना clearance clear करवाने के लिए public servant को घूस देती है, या दोनों मिलके एक द सारे होंगे, उन पर क्या लगेगा, उनको उस offense की सजा मिलेगी, ठीक है, अब एक बाइसे detail में पढ़ते है, where an offense is under the committed by commercial organization, commercial organization मतलब यानि कि किसी organization नहीं करा है, ठीक है, shall be punishment with fine, if any person associated with commercial or promise, give undue advantage of public intention, यानि कि अगर किसी उस company के organization के किसी ने undue advantages देने के कोईश करी है, तो वो सकते है, ठीक है, जैसे को इसमें एक चीज है, जैसे मान लीजिए, पब्लिक सर्वेंट है, ये मान लीजिए, पब्लिक सर्वेंट है, ओप्यम है, ये ओप्यम डिलीवर करता है, यानि कि अफीम जो है, वो आपका डिलीवर करता है, पब्लिक सर्वेंट होते है, ये drugs controller होता यह रहे हैं इसको गूस दे रहे हैं और अगर इनके दिया उन पर सरक्म्स्टांसिस ऐसे पैदा कर दिये जिस के वह उनके पास और कुई option नहीं था तो कोई चार्ज़ ने लेड़ तो provided एड है कि it shall be defense यह यह defense है इनके पास किनके पास इन commercial organization के पास कि आपका to prove that it has been placed educated process की अगर पूरे process के साथ आम हुआ है और इन्होंने इस process में commercial organization ने इस process में कोई छेड़ घानी नहीं करी है तो तो ठीक है otherwise इनको सजा commercial organization को सजा मिलेगी अब जैसे example से समझीए कि अब जैसे यहाँ पर यह commercial organization का म अच्मिक है कुछ कम्पनिया और नहीं होता है जैसे आपका आपका इंडिया के अपनिया कि तुछ अब पाहर की तुछ कि यहाँ पर नहीं है आपका बतायाख सारा इसमें और यह आपका कैस होगा ठीक है यानि कि इसकी की और ना झालबार पुलिस वाला डिरेक्ट इरेस्ट कर सकता है पुलिस वाले अपको अर्ट यह क्या अब इसने ली ना ली वो अलग बात है ली है तो 7B लग जाएगा इसके उपर अगर इन्हों ने करिया तो इन पर 8 लग जाएगा तो इनकी organization पर तो सिर्फ fine लगेगा पर इसकी company का जो डिरेक्टर था चीक है या manager था या secretary था या कोई भी officer था उसको उसकी सदा मिलेगी चीक ह और आपका 7 सल तक भी जा सकते हैं और fine तो लगेगा यानि कि इसे दुवारा से समझते हैं कि हमने 7 में पढ़ा था कि कोई आपका public servant of corruption करता है यानि कि bribe लेता है तो उस पर case लगेगा तो यहाँ public servant voluntary करता है तो खुद ठीक है यहाँ पर 7A उसके agent लगेगा ठीक है 8 जो होगा section 8 जो होगा वो call लगेगा अगर एक public servant ने गूस लेने से मना कर दिया और किसी बंदे ने चीक है या किसी commercial organization ने दिया तो उस पर charge लगेगा public servant को गूस देने पर और आपका section 9 क्या वहाँ रहा था कि commercial organization पर आपका fine लगेगा और commercial organization होती है चीक है और उनके पास क् defense है और section 10 यह कहता है कि अगर उस commercial organization के किसी director of director ने तो director, secretary या आपका उस company के जो offices थे जो इस deal को corruption में deal कर रहे थे, undo advantages दे रहे थे, उन पर क्या charge लगेगे, उनको सजा कितनी मिले कि 3 साल से लेके 7 साल तक your fine दी, सीखें अब बात करते हैं आपका section 11 की, section 11 क्या कहता है, कि देखें इसमें क्या है, कि आपका non consideration होना चाहिए, जैसे मान लीजिए कोई आपका police officer है, वो अपने subordinate को अपने से, जैसे ही SHO है, चीक है, SHO आपके एक sub inspector से कहता है, अपने subordinate को कि यार वो मेरे बतीजे का case है, तू से य लेकिं दोनों के वीच में कोई consideration नहीं हुआ, यानि कि कोई पैसा नहीं दिया ना कुछ दिया, पर तब भी यहां पर corruption तो हुआ, क्योंकि यहां पर जो sub inspector है, चीक है, यह public जो SHO था, यह उसे कह रहा है कि यार अपना काम मत कर यार निकि परफॉर्मेंस करने के लिए forbear कर है उसे, चीक है, यह अपना काम ना करने के लिए dishonest intention के साथ कह रहा है, तो यहां पर इस चुपे और इस पर अगर इसने कर दिया, तो इस पर भी लगेगा, और ऐसा चुपे, तो यहां पर में कहा कि consideration नहीं है, तो यहां पर आप देखिए without consideration बात करी गई है, चीक है, तो य otherwise नहीं लगेगा, तो यहां पर हमारा सबसे important बात है कि कोई पदले में पैसे या आपका six day holiday package, या बच्चों का school में admission, या बदले में आईपोन, यह ऐसे कोई consideration चीज नहीं होनी चाहिए, चीक है, पर तब भी आपका undue advantage में कोई consideration ना हो, अब बात करते हैं यहां पर, whoever being a public servant accept or obtain, attempt himself or any other person, या तो अपने लिए कह रहा है, या किसी और परसन के लिए कह रहा है, जैसे सचों कह रहा था, अपने भतीजे के लिए, ठीक है, undue advantages without, या तो undue advantages तो ले रहा है, पर यहां पर उसकी, जो undue advantages है, fulfillment है, वहां पर उसमें कोई consideration नहीं है, तो कोई consideration नहीं है, for the inadequate for any person who he has been likely to be concerned in proceeding business transacted and transact public servant, तो यहाँ पर इस SHO किते साल की सजा मिलेगी, आपका, 6 मेने तक की सजा मिलेगी, जो आपका 5 साल तक भी जा सकता, और fine भी लगेगा, पर यहाँ पर main कहां कि without consideration होना चाहिए, कोई भी आपका 5,000-10,000 या कोई भी आपका consideration नहीं होनी चाहिए, corruption में, under your advantage is सिरफ आपका जिश्चदारी के base पे हो गया, या इन जीजों के base पे हो गया, अब बात करते हैं section 11 की, section 11 कहता है, punishment or abatment of offense, या तो किसी को उकसाता है, या उस क्या कि ऐसे circumstances बनाते हैं, जैसे माल लेजिए कोई honest police officer है, या कोई honest public servant है, जो इसके उपर के जो अला अधिका इसके उपर ऐसा pressure बनाते हैं, instigate करते हैं इसे नहीं ले, इसके आगे ऐसे circumstances करते हैं, कि इस बचारे को मजबूरी लेनी पड़ती है, जैसे circumstances बना रहे हैं कि इसको undo advantages लेने पड़ रहे हैं, लेने के आगे हिसाब करते हैं, वनना इसकी नौकरिवे पर बात आज़ेगी, य यानि कि जैसे A ने B को कहा कि C से 5,000 रुपे ले ले तो यहाँ पर क्या B ने लिया तो तो B वी जम्यदार है पर अगर यहाँ पर इसने सिरफ उकसाया है तो इसको अवेट्मेंट की सजा मिलेगी अवेट्मेंट में आपका सिंपल सा होता है कि A परसन ने दूस B को अगर उकसाया है ठीक है यहाँ एंगेज कराई किसी हल्प करने के लिए तो उसपे A चार्ज लगेगा अवेट्मेंट का ठीक है ठीक है लिए इसने कराया पैसा तो इसने लिए अंडियो एडवांटेजिस इसे लिए पर इसे उक्साया किसने ए ने उक्साया तो जो इस पर लगेगा और कितनी सज़ा होगी आपको इस अबैटर को तीन साल तक की सज़ा होगी जो आपका साथ साल तक भी चाह सकता है और फाइन भी लगेगा अब बात करते हैं criminal misconduct by a public servant, अब देखें यहां misconduct की बात करिए, जैसे पुलिस वालों को या किसी भी सरकारी आदमी को कोई गाड़ी मिलती है, और वो क्या करता है, उस गाड़ी का misuse करता है, जो उसको power है, उनका misuse करता है, misconduct है, यानि कि उसको जो public servant को ऐसे power मिली गई है, वो उसका misuse करते हैं, जैसे अब public servant is set to be offence of misconduct, if we dishonestly, यानि कि एक का फाइदा दूसरे का नुकसान करने के इरादे से, या फ्रोड दोका देने के इरादे से, या गमन करते हैं, किस चीज़ का, किसी भी property का, convert कर लेते हैं, जैसे माल लीजे, पुलिस officer बरामत करता है किसी से पांचसार रुपे, और वो पांचसार रुपे वो सरकारी खाजाने में जमाक करवाने की जगा, वो पांचसार रुपे अपनी चेम में रख लेते हैं, तो यहां उसमें क्या करें, misconduct कर रहें, ची़क है, तो ऐसे में मिसकंड़क्ट की कितनी सजा मिलेगी आपका, shall not be less than 4 years जो का 10 साल तक भी जा सकती है और अपनी आई से यहां पर इस सबसे इंपॉर्टिंट यह है अपनी आई से जादा पैसा रखना भी आपका इसी में आता है जैसे मान लीजिए मेरी इंकम में 50,000 रुपे और मेरे पास जो आई है वो 100 करोड़ की आई है कही आई है आई है कोई उते पटवारी जो ऐसे पकड़े जाते हैं इतनी इंकम के साथ तो उन पर क्या केस लगेगा सेक्शन 13 का केस लगेगा मतलब अपनी आई से जाधा प्रॉपर्टी रखना भी विए डाउट एनी एक्स्विनेशन में यह वाला केस लगता है अब सेक्शन 14 क्या गया रहा है क कोई habitually dealer है यानि कि पहले भी convicted हो चुक है corruption के case में दूसरी बार भी हो चुक है तो अब मी जूटेगा तो अगर कोई ऐसे habitual dealer है ठीक है corruption में तो उसे 5 साल तक की सजा होगी जाधा और extend हो सकते 10 साल और fine भी लगेगा अब section 15 कहता है कि whoever attempt to commit any offense which shall not be less अकर किसी offense का attempt करता है या त आगे circumstances बना रहा है ठीक है या दोनों के बीच में कोई कह रहे है यार मेरे दो पब्लिक सर्मेंट के बीच में हो रहा है या मेरे रिष्टदार का काम करवादे ठीक है कोई भी बस यह काम हो रहा है तो ऐसे में कोई attempt भी करता है इन offense का साथ का 7A का चीक है आट का 9 का 10 का या fine भी लगेगा अब बात करते section 16 की section 16 यह कह रहा कि section 7, 8, 9, 10, 11 और 13 का section 2, 14, 15 अगर कोई भी इनमें जो fine लगेगा जसाब जो fine लगाएंगे जो special judges होंगे section 3 के अंडर जो special judges consider करेंगे वो fine जो लगाएंगे वो consideration देखके लगाएंगे जो unview advantages का था जैसे कि माल लीजिए ए ने बी को ए जो था वो public servant था भी से demand करता 10,000 की तो यहां 10,000 की है एक लाग की तो जो fine लगाया जाएगा तो उसमें वो जो consideration जो यह 10,000 रुपे थे ठीक है फिक्सिंग की वो भी चीज consider करी जाएगी इसको इसाप से भी fine लगाए जाएगा अच्छा कासा fine लगाते है जैसे अगर 10,000 की करी है तो judge क्योंपर है discretionary power है वो इस पर double भी कर सकता है यह इसका triple भी कर सकता है ठीक है तो मन